नमस्कार दोस्तों हमारे चानल टूफेक्ट टीचिंग में आपका स्वागत है आज का हमारा विशा है होमियोपैथिक मेडसिन इप्योन के सिम्टम सबसे पहले हम आपसे अनुद करेंगे कि आप हमारे चानल को लाइक करें, सेयर करें, सबस्क्राइब करें हमारे चानल का सब्सक्राइब करें, हमियोपैथिक मेडसिन इप्योन के सिम्टम, इप्योन अस्दी अनिक प्रकार के रोगों को संवाप्त करने में काफी लाफकारी होती है परन्तु ये अस्दी इस्त्री जोग से समझेत विविल लक्षनों को दूर करने में बिशेस रूप से राफकारी है या इस्त्रीयों मुत्रपन होने वाले कमर दर्द गर्भास एक उप्य जिली का चीर जाना, मासिक धर्म समय से पहले ही अधिक मात्रा में आना पतले पानी की तरह स्राव होना अधि इस्त्री जोगों में इप्यों उस्दी के शेवन करने से लाम मिलता है हलका करच करने पर भी अधिक पर्षीन आना, डलाने या दुखत सपने देखना तद रोगी को ऐसा महसूस होना मानपूरा सरीर लप्सिस से बना हो इस तरह के लक्षनों पहन पर इप्यों उस्दी के शेवन करने से रोग ठीक होता है, सरीर के वेविन अंगों मुत्वान लक्षनों का अधार पर इप्यों उस्दी के उप्योग जैसे सिर से समझे लक्षन, लोगी का सिर्चक्राने के साथ विश्दर बैठने से सवी वस्त घुमतावा महसूस होना, तता दर्द दिरे दिरे नीचे के वर फैलता हुआ, पेट वा जान नाम जननां को तर पहुन जाना, सिर में जलन युक्त दर्द वार धब्बे बनना, सिर पर जलन के साथ तेज दर्द होना, सिर्चक्राने से समझे लक्षनों में से कोई भी लक्षन होने पर रोगी को ईव रीर की हड़ी के निचले भाग में दर्द होना तो रोगी को ऐसा महसूस होना मालो हड़ी टूट गई हो कामर में तीज दर्द होने के कारण रोगी पीठ के किसम पीठ को किसी चीज से सारा देकर बैठता है पीछ में दर्द सुर्व होकर दीले दीले दर्द गोनिगा तक पहुंच जाता है इस तरह के लक्षनों में से कोई भी लक्षन हुत्पन होने पर रोगी को ईपियोन और स्दी दिया जा सकता है सरीर के बाड़ी यंगों से समझत लक्षन रोगी की पिनलियों में एंठन जीकत दर्द होता है जो दर्द रात के समय और बढ़ जाता है ऐसे लक्षन वाले दर्द में रोगी को ईपियोन और स्दीकर शेवन कराना चाहिए इस्तरी जोग समझ्दित लख्षन जैसे दायटि मासर में जलन होना, अधिक मातरा में प्रदर्षवा होना, चीर रनिका रोग, घर्भासर की जिलनी का मूर जाना, मासिक स्राव समय से पहले ज़ता अधिक मातरा में आना मासिक स्राव के समय इस्तरी मुत्पन होने वारी चिर्चीरापन बोलने की एक्षा ना करना जथा छाती वह हिर्दय में सुई चूबने जैसा दर्द भी होना मासिक स्राव के बाद तीला प्रदर होने के साथ ही कमर दर्द होना, कमर दर्द के साथ ही अधिक प्रदर स्राव होना, मुतर त्या के समय योनी के बीच मुतर त्या के समय योनी के बीच में जरनी प्रद होना, गुई कंडु तथा योनिका सूज जाना। इसती रोग की लक्षनों में कोई भी लक्ष मुत्रपन होने पर इवियोन अउस्दी के परियोग करने से लोग समाप्त हो जाता है। मातला हृदा रोग में شफिता संधार तीन सटी के परियोग किया जाता है परन्तु रोग अधिकस्ताली होने पर दूसर सकर्ण परियोग किया ज़ा सकता है हम अपने अगले वीडियो में किसमात्य पूल भीशाफरitt पर बस बन्याकारियों के साथ आवे संगे प्रस्टूटने दाने लाग